आपको हर दिन जानवर्तक जानकारियां और उपाय बताते हैं जिससे आप सभी लाप राप्त कर सकते हैं दोस्तो हम यहीं चाहते हैं कि प्रतेग व्यक्ति हमेशा स्वस्त रहे और खुश रहे दोस्तो हम आप सभी की खुशलता के लिए मागड़िया देवी से प्रात्ना करते हैं दोस्तो आज हम आपको बहुत ही सरल उपाय बताने जा रहे हैं जिससे आपके सामने आ रही आर्थिक समस्य का निदान हो जाएगा और आप इटली आ रही पैसों की तंगी समाप्त हो जाएगी कभी कभी दोस्तो आर्थिक इस्ति इतनी नाजूख हो जाती है कि हमारे किये गए आर्थिक व्रज़ी के सारे फुपाय फेल हो जाते हैं आप अपनी अधिक आर्थिक सबस्या को ठीक करने के लिए ये कारे करें और अधिक संपंता प्राप्त करें और दोस्तो इसके लिए आपको क्या चाहिए ये हम आपको बताते हैं आप एक साधा कागज ले ले और भोज़पत ले ले और तांबे या चांदी या प्लास्टिक वर बने वे श्रीयंत्र ले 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 ये आप अपनी सामर्त के अनुसार ले और शुक्रवार की रात को ये पूजा करें दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकॉन का प्रटन अवश्यदबा दिए और वीडियो को जाज़र से जाधा शेयर कीजिए जिससे अधिक साधिक लोगों को लाब मिल सकें। दोस्तो शुक्रवार राट्ष्ट्री में आप स्नानादी करके पवित्रों कर फूनी आशच पर पूर्दिशा की ओर मुझ करके बैठें और अपने साब में श्रीयंत रखकर गंगाजल पंचन्वत रोली चावल और गुलाव के पुष्ट चढ़ा कर विदू महे, विष्णो पत्मी, चाधी मही, तद्नो लक्ष्मी, परचो दयात। इस मंत की आप एक सो आठ बार जाब करें और इसके बाद आप श्री शुक्त का पाड़ करें और रोज नियम के साथ एक माला बताये गए मंत की कर्चे रहें और एक गुलाव का फूल श्री की समस्या समात हो जाएगी और धन आने के अनिको शोथ आपको मिलने लगेंगे और आप वो अपने हर कारे में सबलता मिलने लगेगी आप पुरी शर्दा और विष्वास के साथ ये पूजा करें आप ये आर्थिक संकट समात हो जाएगे और आप अपने परवार के साथ जानकारियों के लिए आप हमारा चैनल जमक्ति किस्मक देखते रहिए जय माता की धन्यवाद